यह हर्ताल खत्म होने वाली नहीं है हम लोग अंतिम दम तक लड़ाई लड़ते रहेंगे चाहिश के लिए नितिश कुमार नोकरी से अटा दे जिन्दकी जीने के लिए संबेदानी का दिकार है मेरा मौली का दिकार है इसका कोई हना नहीं कर सकता है नवस्कार मैंना नाम रभीकान चौरोशिया है और आप देख रहे हैं बोलता खगरिया आज 17 फरवड़ी है पूरे बिहार के नियोजी सिक्षक हर्ताल पर है तो कहीं नितिश कुमार के फरमान के बाद कई सिक्षक ने तो आज योगदान देने का भी फैस्तलक किया है तमाम सिक्षकों के दवी जुवान से अभी निकल के आ रही है कि इस में असमर्थन दे रहे हैं तो कई सटाइस के बाद टेट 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 ने हो राजपती सिक्षक संग हर्ताल पर नहीं है सब अब लोग मैट्रिक परिछा को सुचारू से चलाने के लिए हर्ताल पर नहीं जाने का फैसला किया है अब सरकार को समर्दन कर रहे हुए हम लुग नियमी टीचर है अच्छी पताएं शिक्षकों कि यह मांग जायज है या नजाज है यह हमने बता सकते हैं यहां पर क्या करने हैं यहां हम जोगदोन विवाक अनुसार बोले कि जोगदोन देजिस जोगदोन लिए यह हमारे खग परिक्षा का वहिस्कार करके समाज विरोधी हैं हम अभिभावकों के साथ चल कर रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है अगर ऐसा कुछ होता तो आज का परिक्षा बिलकुल भी बाधित होता जबकि निर्वाद रूप से बिना विग्ण के आज का परिक्षा समपन हो गया इसका मतलब हम लोग परिक्षा विरोधी नहीं अनोज कुमार जिलाध्यक प्रात्मिक सिख्षक संग्स अध्यक्ष 100% हर्ताल आज नहीं है लेकिन किसी चीज़ की शुरुवात सनय सनय होती है और हम आपको आस्वस्त करना चाहते हैं कि 2-3 दिन मैक्सिमम 4 दिनों के अंदर आप खुद महसूस करेंगे कि 100% हर्ताल में यहां के सिख्षक चले जाएंगे यह है कि हम लोग BRC में हर एक साथो BRC में बैट करके एक साथ सभी संगठन के लोग और वहां से मोनेटरिंग करेंगे कि उस परखंड में कौन सा विद्याले खुली हुई है कौन सा विद्याले बंद है और वहीं से कोशिस करेंगे कि उन तमाम सिख्षकों को लाकर 100% को सफ होल मांक जेवर का सोरूम पता न्यू गोपाल जोलर स्थाना रोट खगरिया